So hey guys welcome back एक और नई anime एक्सप्लेन के अंदर। एंड वेल यार, आज मैं let the grieving soul retire anime के पहले एपिसोड को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और देखो यार, ये anime सच में बहुत ज्यादा अच्छी है। आई I mean ये तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है इसके कैरेक्टर एंड स्टोरी दोनों को लेके। तो आज फिर शुरू करते हैं इस anime के एक्सप्लेनेशन को बिना किसी देरी के। एपिसोड की शुरुआत होती है एंड यहाँ पे हम लोगों को एक बच्चा दिखाया जाता है जो कि अपने सभी साथियों से कहता है कि चलो हम ट्रेजर हंटर बनते हैं, हम लोग दुनिया के सारे ट्रेजर्स को खोजेंगे और काफी अमीर और फेमस बन जाएंगे। और ये सुन के जो उसके साथी होते हैं वो भी काफी ज्यादा खुश होते हैं और वो कहते हैं कि हाँ, ये काफी अच्छा प्लान है, हम लोग यही करेंगे। जो सुनकर वो बच्चा कहता है कि अगर ऐसी बात है तो अब हमारा एक ही गोल है और वो है दुनिया का सबसे बेस्ट हीरोज बनना। तो चलो एक दिन हम लोग मिलकर इंपीरियल कैपिटल जोब्रोडिया में जाएंगे। इन सभी बच्चों में से हमारा मेन कैरेक्टर Krai भी होता है। इसके बाद हम लोग को कुछ साल बाद की स्टोरी दिखाई जाती है जहाँ Krai हमें बताता है कि इंपीरियल कैपिटल में ट्रेजर हंटर्स को स्टार्स माना जाता है। वो लोग वर्ल्ड में अलग अलग जगह ट्रेवल करते हैं एंड ट्रेजर्स को ढूंढते हैं। पर फिर वो हमें बताता है कि दरअसल ये काम जितना देखने में आसान लगता है असल में ये उतना है नहीं। इस काम के अंदर हमेशा जान को खतरा रहता है क्योंकि जिस मॉन्स्टर से ये लोग लड़ते हैं उन्हें ये लोग फैंटम्स कहते हैं और वो काफी ज्यादा खतरनाक होते हैं। खैर आज के दिन ये लोग एक पब के अंदर इंटरव्यू रख रहे हैं पोटेंशियल से भरे न्यू मेंबर्स को ढूंढने के लिए। Krai बताता है कि एक एलन पार्टीज का कनेक्शन होता है जो एक साथ आकर एक दूसरे की मदद करते हैं, क्योंकि एक जो सोलर हंटर होता है उसकी भी एक लिमिट होती है, पर अगर तुम और ऊंचा उठना चाहते हो तो तुम्हें एक अच्छी पार्टी की जरूरत है जिससे कि तुम अपने साथियों के साथ और ज्यादा ताकतवर हो सकते हो। पर अनफॉर्चुनेटली मैं इस चीज को करने में फेल हो गया हूँ। Krai भी अब लाइन में लगा हुआ होता है। तभी एक लड़की अब उससे कहती है क्या तुम भी पार्टी ज्वाइन करने आए हो? वो उससे कहती है कि माफ करना, मैं तुमसे अचानक से पूछ रही हूँ। सभी लोग थोड़े बहुत डरावने लग रहे हैं पर तुमसे बात करना थोड़ा सा इजी लग रहा है। जिसके बाद वो बंदी उससे हाथ मिलाती है और वो कहती है कि फिलहाल तो मैं लेवल थ्री में प्रमोट हुई हूँ। लेकिन जो Krai होता है वो उससे हाथ नहीं मिलाता, वो सीधा उसे कहता है कि मेरा नाम Krai है और मुझे तुमसे मिलके अच्छा लगा। जिसपे वो बताती है कि ठीक है, मेरा भी नाम रूडा है। इसके बाद वो कहने लगती है कि आज तो काफी सारे लोग आए हैं, इतने समय तक मैं भी सोलो थी पर मैं एक ट्रेजर वर्ल्ड को हैंडल नहीं कर पाए जिसे व्हाइट वुल्फ डैन कहते हैं, इसलिए मैंने सोचा कि मुझे एक पार्टी ज्वाइन करनी चाहिए। और ये सुनकर अब एक बंदा उस पर हंसने लगता है और कहता है तुम तो मुझे हंसी दिला रही हो, तुम लेवल थ्री पे हो और तुम व्हाइट वुल्फ डेन को हराने की कोशिश कर रही थी, ये जगह तुम जैसे न्यू हंटर्स के लिए नहीं है। उसकी बात सुनकर रूडा गुस्सा हो जाती है और कहती है कि तुमने नूब किसको बुलाया, मैं तुम्हारे गोटे तुम्हारे मुंह से बाहर निकाल दूंगी। जिसके बाद वो बंदा कहने लगता है कि जो स्टेप है वो एक रियोन क्लैन है और वो सिर्फ एक लेवल थ्री है, तुम तो एक मिड ग्रेड ही हो और ऐसी जगह पे तुम एक बिगिनर ही हो, तुम्हें तो यहाँ से घर चले जाना चाहिए। ये सुनकर रूडा बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और अब वो अपने वेपन को निकाल कर उसके ऊपर हमला करने ही वाले होते हैं, तभी वहाँ पे कुछ ऑफिसर्स आ जाते हैं और अब वो उनकी लड़ाई को रोकते हैं और कहते हैं कि अगर तुम लोग रुकोगे नहीं तो तुम्हें कोई भी क्लैन को ज्वाइन नहीं करने दिया जाएगा। जो सुनकर इन दोनों की फट जाती है और ये दोनों शांत हो जाते हैं। वहीं हम Krai को देखते हैं जो कि अपना मुंह छिपा रहा होता है। अगले सीन में वो लोग अब अंदर आते हैं जहाँ पर रूडा कहती है कि यहाँ तो काफी सारे हंटर्स हैं, मैं तो इसी जगह पे आज से पहले कभी भी नहीं आई हूँ, क्या Krai तुम आ चुके हो? तो कहता है कि हाँ, ये मेरा फिफ्थ टाइम है। ये सुनकर रूडा हैरान हो जाती है और कहती है माफ करना, मुझे पता नहीं था।
तो Krai कहता है, कोई बात नहीं, माफी मांगने की जरूरत नहीं है। तभी रूडा सामने की तरफ एक पार्टी को देखती है और कहती है कि ये कौन सी पार्टी है जो कि काफी फ्लैशी लग रही है, वहाँ तो काफी भीड़ भी है। तो Krai उसे बताता है कि ये अर्क ब्रेव के मेंबर्स हैं, ये लोग भी लोगों को रिक्रूट करने आए हैं और ये जो पार्टी है ये सबसे ताकतवर है। उन लोगों ने लेवल सेवन के ट्रेजर वर्ल्ड को सिर्फ छह मेंबर से ही कंप्लीट कर लिया था। बीच में जो बंदा बैठा है वो उस पार्टी का लीडर है, उसका नाम आर्क रोडिन है। अगर वो तुम्हें एक्सेप्ट कर लेता है तो तुम्हारे हंटर होने के चांसेस पूरी गारंटी हो जाती है। पर जितना मुझे पता है ऐसे इवेंट में आज तक उन्होंने किसी भी मेंबर को रिक्रूट नहीं किया है। जो सुनकर रूडा कहती है कि वहाँ पीछे भी एक डेस्क है पर वहाँ तो कोई भी नहीं है, वो किस पार्टी का है? इससे पहले कि Krai उसे कुछ बता पाता तभी वहाँ पे फिर से वो बंदा आ जाता है। अब उसे कहता है मेरा नाम है ग्रेग, मैं तुम्हें बताता हूँ कि आखिर वो पार्टी कौन सी है। वो टेबल उस पार्टी की है जिन्होंने फर्स्ट स्टेप को ओरिजिनली बनाया था, उनका नाम ग्रीविस है और उन्होंने इस क्लैन को फाउंड किया है। ये बात सुनकर Krai अब कहने लगता है कि जो ग्रीव्स है ये उन यंगस्टर का ग्रुप है जो कि कुछ सालों पहले कैपिटल में आया था। वो सभी लोग काफी ज्यादा ही टैलेंटेड हैं, वो काफी ज्यादा फेमस है, उन्हें कैपिटल के टॉप पार्टीज में से एक माना जाता है। उन सभी का पूरा नाम है Grieving सोल्स। ये पार्टी और किसी की नहीं बल्कि मेरे बचपन के दोस्तों की ही है। वही अब ग्रेग बताने लगता है कि ऐसा हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि ग्रीव्स आज एक न्यू मेंबर सिलेक्ट करने वाले हैं, इसी वजह से यहाँ पे इतने सारे लोग आए हुए हैं। पर वहाँ पर वो लोग भी आए हैं जिन्हें सोलो हंटर्स कहते हैं, वो भी ग्रीव्स को ज्वाइन करना चाहते हैं। तभी वहाँ पर एक हंटर आ जाता है जो कि कहने लगता है ग्रीव्स कहाँ पर है, मेरे पास लूजर्स के लिए टाइम नहीं है। मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ क्योंकि मैंने सुना है कि यहाँ पर सिर्फ बेस्ट लोग आते हैं। एक दिन मैं सभी हंटर्स में से सबसे ताकतवर बनूंगा। मैं ऑलरेडी लेवल फोर पे आ चुका हूँ और मैं चाहता हूँ कि कैपिटल के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पार्टी मुझे रिक्रूट करे। तभी उसके सामने एक लड़की आ जाती है जिसका नाम होता है टीनो। वो उसे कहने लगती है कि तुम्हें अपनी जगह मालूम होनी चाहिए। ये देखकर दूसरा बंदा अब टीनो को रोकने की कोशिश करता है, पर टीनो कहती है नहीं रहने दो, मैं इसे जल्दी से यहाँ से भगा देती हूँ। अगर मेरी बहन यहाँ पर होती तो वो भी यही करती, क्योंकि Grieving सोल्स में सिर्फ मैं ही जा सकती हूँ, क्योंकि मैं ही डिजर्विंग हूँ। जो सुनकर वो बंदा उससे कहता है कि तुम्हें लड़ना नहीं चाहिए क्योंकि वाइस मास्टर ने मना किया है, बेवकूफों को इग्नोर करो। ये सुनकर वो बंदा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि तुमने बेवकूफ किसको कहा। तभी ग्रेग अब उन सभी से कहता है कि इस बंदे को दिखा दो कि आखिर स्टेप्स क्या होते हैं। ये सुनकर सभी साइड में हट जाते हैं और अब वो लोग लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। तीनों भी लड़ने के लिए रेडी हो जाती है। ये देखकर Krai अब रोडो से कहता है कि हम लोगों को यहाँ से चले जाना चाहिए, चलो अब बाहर निकलते हैं। जिसके बाद वो वहाँ से जाने लगते हैं। वहीं पर Krai छुप छुप कर जा रहा होता है और अब मन में सोचता है कि मुझे लगा ही था कि मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था। वही टीनो अब लड़ने वाली होती है, पर तभी अचानक से उसे Krai की प्रेजेंस फील हो जाती है। दूसरी तरफ हम लोग उस बंदे को देखते हैं जो कि टीनो पर अब हमला करने के लिए आ जाता है, पर टीनो की नजर अब सीधे Krai के ऊपर चली जाती है। वो देखती है कि वो तो वहाँ से जा रहा था, इसलिए वो सामने से हट जाती है और Krai के पास चली जाती है। वहीं पर उस बंदे का जो हमला होता है वो दीवार पे आके लग जाता है। अब हम टीनो को देखते हैं जो कि Krai के सामने आकर उसे रोक लेती है और वो Krai से कहती है मास्टर आप यहाँ क्या कर रहे हो, आप यहाँ पर कितनी देर से हो। तभी वहाँ पर आर्क भी आ जाता है। वो Krai से कहता है कि तुम लेट आए हो, तुम क्लैन मास्टर हो और Grieving सोल्स के लीडर भी, तो तुम्हारे बिना चीजें शुरू कैसे हो सकती हैं। वहीं पर यह बात सुनने के बाद रूडो और बाकी सभी काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं था कि Krai ही क्लैन मास्टर है और ग्रेवर्स का लीडर है।
इसके बाद नरेटर हम लोगों को बताता है कि हम लोग एक ऐसे एरा में हैं जहाँ पे ट्रेजर हंटर अपने टैलेंट को अपने कैपिटल में दिखाते हैं। पर यहाँ पे एक इंसान है जो कि सभी लोगों से काफी ज्यादा आगे है, उसका नाम है Krai और वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट क्लैन का मास्टर भी है। ये कहानी है Krai की, जिसने अपने चाइल्डहुड दोस्तों के साथ ये स्ट्रॉन्गेस्ट पार्टी बनाई, जिसके बाद हम लोगों को अब कुछ साल पहले की कहानी दिखाई जाती है, जहाँ पे Krai कह रहा होता है कि हम लोग कुछ साल पहले ही यहाँ पे आए हैं कैपिटल के अंदर, पर हम लोग काफी तेजी से ट्रेजर वर्ल्ड को खत्म कर रहे हैं। हम लोग अब देखते हैं कि Krai तो कुछ कर ही नहीं पा रहा होता है, वहीं पर उसके जो साथी होते हैं वो आराम से ही अकेले मास्टर को हरा देते हैं। वहीं पर जिस बंदे ने उस मास्टर को मारा है उसे तो लग रहा होता है कि Krai बस ऐसे इसलिए खड़ा था जिससे कि वो मास्टर का ध्यान भटका सके, और Krai तो असलियत में ऐसा कर ही नहीं रहा था। Krai अब कहने लगता है कि हम सभी लोगों की एक ड्रीम है जो कि है ट्रेजर्स हंटर बनना। हम सभी लोग के अंदर जो टैलेंट है वो इक्वल नहीं है। मेरे जो बाकी के साथी है वो काफी ज्यादा पावरफुल है, पर मैं नहीं हूँ, मैं बस ऑर्डिनरी हूँ। अगर मैं अपने साथियों के साथ रहता तो मैं उन लोगों के रास्ते के बीच में आया था। वो सभी लोग काइंड है, वो मुझे जाने के लिए नहीं कहेंगे, इसलिए मैंने खुद ही डिसाइड किया कि मैं इस पार्टी को लीव कर दूंगा। और अगले सीन में Krai सभी लोगों का शुक्रिया करता है और कहता है कि मुझे पता है कि तुम सभी लोग काफी कमाल के हंटर्स बनोगे, तो मैं होप करता हूँ तुम लोग समझोगे। जो सुनकर वो लोग कहने लगते हैं कि हम लोग ये सोच ही रहे थे कि हमारे पास एक लीडर नहीं है, तो तुम्हें लीडर बनना चाहिए। ये सुनकर सभी लोग कहते हैं कि हाँ ये आइडिया काफी अच्छा है, Krai हमारा लीडर बनेगा। और ये सारी बातें सुनकर Krai अब काफी हैरान हो जाता है और कहता है कि अरे यार अब ये क्या बवाल है, मैं तो कुछ और ही बोल रहा था और तुमने तो मुझे लीडर ही बना दिया। पर वो लोग उसकी बातें सुनते ही नहीं है। जिसके बाद Krai कहता है कि तो कुछ इस तरीके से शुरुआत हुई थी इन चीजों की, और इसी तरीके से मैं अपने बचपन के ताकतवर दोस्तों के पार्टी का लीडर बन गया। मैं हमेशा ये होप करता हूँ कि मैं हंटर होने से रिटायर हो सकूं। अगले सीन में हम लोग रूडा को देखते हैं, जहाँ पे वो कह रही होती है कि मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा कि Krai ही इनका मास्टर है। जिसके बाद हम आर्क को देखते हैं, जो कि यहाँ पे Krai से आके कहने लगता है कि तुम लेट इसलिए आए क्योंकि तुम ज्यादा सो गए थे। वेल कितना अच्छा जोक मारा है, जो सुन के टीनो वहाँ पर आ जाती है और वो उसे कहती है कि मेरे मास्टर से दूर हो जाओ, तो वो भी मान जाता है। और अब वो Krai से कहने लगता है, लगता है तुम छुप कर इसलिए आए थे जिससे कि तुम क्राउड को अच्छे से देख पाओ, वो भी कॉमन पर्सन बन के, इसलिए तुमने अपनी यूनिफॉर्म भी नहीं पहन रखी है। वहीं आपने हमें ऑर्डर दे रखा है कि हम लोग प्रॉपरली ड्रेस्ड होके आए। Krai कहता है नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने कहा ना कि मैं ज्यादा सो गया था तो रेडी होने का मुझे समय ही नहीं मिला। इस बात पर अब आर्क विश्वास ही नहीं करता है, उसे लगता है कि वो मजाक कर रहा है। Krai मन में कहने लगता है कि हंटर्स ऐसे लोग होते हैं जो कि दूसरों की बातों को नहीं सुनते। जिसके बाद टीनो अब कहने लगती है कि ये आर्क कितना ज्यादा इंसल्टिंग है, इसे यहाँ से हटा देते हैं। जिस पर Krai कहता है नहीं। Krai अब मन में कहता है इस लड़की का नाम है टीनो और ये एक सोलो हंटर है और ये मेरे बचपन की दोस्त लिज की अप्रेंटिस है। इसके बाद आर्क अब Krai से कहता है कि क्या तुम्हें कोई अच्छा कैंडिडेट मिला, जिस पर Krai कहता है कि हमारे पास एनफ मेंबर हैं। जिसके बाद अब वो कहता है कि अगर मैं कहूँ कि मुझे एक पोटेंशियल न्यू मेंबर दिखता है तो क्या तुम उसे लोगे, जिस पर वो कहता है कि हाँ बिल्कुल, मतलब तुम कहो और मैं ना करूं। और ये बात सुन के वो लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। आर्क की एक साथी कहती है ये तुम क्या कर रहे हो, जिस पर आर्क अब उसे रोक देता है और कहता है कि मैं सिर्फ एक ही पर्सन को लूंगा। जो सुनकर Krai कहता है कि तो क्या तुम किसी को भी ले सकते हो।
आर्क कहता है हाँ, पर उस बंदे को तुम्हें सिलेक्ट करना होगा। ये सुनकर Krai अब सोचता है कि आर्क काफी हैंडसम है, साथ में वो काफी जेनरस भी है। वहीं टीनो भी Krai से कहती है कि मैंने डिसाइड कर लिया है, मैं आपको ही ज्वाइन करूंगी, मैं आर्क की पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकती हूँ। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर अब वो लड़का आ जाता है, जिसे देखकर टीनो गुस्से से आकर उसे लड़ने के लिए जा रही होती है, जो देखकर Krai अब उसे रोकता है। Krai अब उस बंदे से कहता है कि तुमने कहा था तुम लेवल फोर पे हो, है ना, पर तुम किसी पार्टी में नहीं हो। जो सुनकर वो बंदा कहता है कि हाँ, और तुम अपने काम से काम रखो, मेरा नाम गिलबर्ट है। और उसे देखकर Krai कहता है कि ये काफी जल्दी से एक अच्छा हंटर नहीं बन पाएगा और उसे सब लोग ट्रेन करेंगे तो शायद वो एक अच्छा हंटर बन भी पाए, पर अभी भी लोगों को जज करने में मैं काफी बेकार हूँ, तो किसी को भी मैं चुनूंगा तो लक पे चुनूंगा। Krai अब गिलबर्ट से कहता है ठीक है, मैं तुम्हें आर्क को रिकमेंड करता हूँ, पर एक शर्त पे, मुझे ये बताओ कि हंटर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है। तो गिलबर्ट बता नहीं पा रहा होता है, जिसपे Krai कहता है कि वो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि कभी भी नहीं हारना होता है, अगर तुम्हारे अंदर ताकत की कमी हो तो तुम अपनी पार्टी को खतरे में डाल दोगे। तो मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे ना हराने वाली अपनी एबिलिटी दिखाओ, और वैसे भी जब से मैं एक हंटर बना हूँ तब से मैं आज तक एक बार भी नहीं हारा हूँ। ये सुनकर गिलबर्ट और बाकी सभी लोग काफी हैरान हो जाते हैं और उसकी तारीफ करने लगते हैं। वहीं Krai अब सोचता है आज तक मैं इसलिए नहीं हारा हूँ क्योंकि आज तक मैं कोई प्रॉपर फाइट ही नहीं करा। Krai अब अपनी एक अंगूठी बाहर निकाल लेता है और अब वो कहता है कि यहाँ पर जितने भी लोग हैं मैं तुम सभी को एक चैलेंज देता हूँ, जो भी इस अंगूठी को पकड़कर आर्क को देगा वो उसकी पार्टी के लिए रिकमेंड हो जाएगा। और ऐसा बोलने के बाद Krai अब उस अंगूठी को फेंक देता है और अब गिलबर्ट उस अंगूठी को पकड़ लेता है, जो देखकर टीनो वहाँ पर आती है और उसे एक जोरदार लात मारती है, जिसकी वजह से वह सीधे जाके एक दीवार में टकराता है और उसके हाथ से अंगूठी नीचे गिरकर रोल होने लग जाती है, जिसे देखकर सभी लोग वहाँ पे उस अंगूठी को पकड़ने के लिए लड़ने लग जाते हैं। जिसके बाद Krai उन सबको बताने लगता है कि एक्चुअली में वो जो रिंग है वो एक रेड है और जिस किसी को भी वो रिंग मिल गई वो उस रिंग को रख सकता है, इसलिए गुड लक। Krai अब वहाँ से जाने लगता है और अब वो रूडा और ग्रेग से कहता है कि तुम लोगों से मैं बाद में मिलूंगा। ऐसे बोलने के बाद वो सभी को बाय करके चला जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि सभी लोग तो उस अंगूठी को पकड़ने के लिए काफी ज्यादा तबाही मचा रहे होते हैं। दूसरी तरफ Krai अब पीछे के रास्ते से निकल जाता है और अब वो कहता है कि मैं घर जा रहा हूँ। अब अगले सीन में हम लोगों को अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर Krai अपने घर पे होता है और वहीं पे एक लड़की उसे आकर बताती है कि कल की वजह से फ्रंट पेज पर न्यूज आ गई है जिसमें आपकी बातें की गई है, क्योंकि जो पूरा वेन्यू है वो तबाह हो गया है। जो सुन के Krai कहता है कि ये तो काफी बुरा हुआ, किसी को चोट तो नहीं लगी ना। तो वो लड़की जिसका नाम एवा है वो वाइस क्लैन मास्टर है, वो कहती है कि किसी को चोट तो नहीं लगी पर एक्सप्लोरर एसोसिएशन आपसे मिलना चाहती है। जो सुन के Krai कहता है ये तो दिक्कत की बात है, क्या आर्क ने कुछ कहा? तो एवा कहती है कि हाँ, उसने आर्टिकल को पढ़ा और हंसने लगा। जो सुन के Krai कहता है कि अच्छा, तो अगर ऐसी बात है तो रिपेयर का जो भी खर्चा है तुम उसके अकाउंट में डाल देना और अब एसोसिएशन से मिलने के लिए तुम उसे ही भेज देना। और ये सुन के एवा कहती है कि आप उस पर काफी ज्यादा निर्भर होते हो, एसोसिएशन ने स्पेशली कहा है कि वो आपसे मिलना चाहती है। तो Krai कहता है कि मैं ब्रांच मैनेजर गर्ग को जानता हूँ, अगर मैं नहीं गया तो वो यहाँ आ जाएगा, पर बिना बॉडीगार्ड के मैं बाहर नहीं जाना चाहता हूँ। और मेरा डिस्गाइज रेलिक भी टूट चुका है, जिसे रिवर्सिबल फेस कहते हैं। उसका यूज करके तुम किसी के भी फेस में अपने फेस को बदल सकते हो। तो एवा उसे कहने लग जाती है कि चिंता मत करो, इस समय पर तुम्हारे ऊपर कोई भी हमला नहीं करने वाला है। तो Krai कहता है कि आज तक तुम्हारे ऊपर कभी हमला नहीं हुआ है, इसलिए ये सब तुम्हारे लिए इतना ज्यादा आसान है, मेरे पास सही में कोई चॉइस नहीं है, ठीक है मैं जा रहा हूँ। अगले सीन में हम लोग अब Krai को देखते हैं, जो कि जोर जोर से चिल्लाकर उस बंदे से कह रहा होता है कि माफ करना, मेरी वजह से परेशानी हुई, पर मैंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया, मैं उस तबाही को रोक नहीं पाया, एक बार वो शुरू हो चुका था तो मैं उसे कैसे रोक पाता। जिसके बाद वो कहता है कि बस वो पब वाली बिल्डिंग ही तबाह हुई है, लेकिन उस पब का जो ऑनर है वो मेरा काफी अच्छा दोस्त है, वो हमें जरूर माफ कर देगा। ये सुनकर अब एक लड़की जो है उससे कहती है कि Krai शांत हो जाओ, और गर्ग से भी कहती है कि तुम्हें इसे डांटने की जरूरत नहीं है। जिस पर गर्ग कहता है कि मैंने तो इसे डांटा ही नहीं। जिसके बाद अब वो लड़की उसे आकर एक बुक दे देती है। फर्स्ट टिप जैसी एक क्लैन को दूसरे हंटर्स के लिए एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए, और अगर तुम्हें कोई भी सजा नहीं मिलेगी तो लोग अच्छा नहीं मानेंगे। जो सुन के Krai कहता है कि इसका मतलब मुझे कोई काम करना पड़ेगा। Krai अब हम लोगों को बताता है कि एक्सप्लोजर एसोसिएशन एक ऐसी एसोसिएशन है जो कि हंटर्स के लिए अलग अलग तरीके की जॉब्स को पाती है। कुछ जॉब्स में काफी कम पैसे मिलते हैं और कुछ जॉब्स में काफी मुश्किलें होती हैं। उन जॉब्स को कोई नहीं करना चाहता। हंटर उन जॉब्स को चोर्स बुलाते हैं। Krai अब गर्ग से कहता है कि तुमने मेरे लिए बहुत कुछ किया है, इसलिए मैं तुम्हारे लिए काम करूंगा, पर फिर भी हमारी ये गलती इतनी भी ज्यादा बड़ी नहीं थी। जिसके बाद Krai अब अपने लिए कोई नई जॉब ढूंढने लगता है, जो कि वो खुद ना करके आर्क को दे देगा। वो अब थोड़ा ढूंढता है और अब वो लेवल थ्री की जॉब को एक्सेप्ट कर लेता है। वो जॉब है एक रेस्क्यू मिशन, जिसमें कुछ मिसिंग लोगों को ढूंढना है। अगले सीन में अब हम उस लड़के को देखते हैं जो कि गर्ग से कह रही होती है कि Krai काफी ज्यादा एनर्जी से भरा हुआ है। तो गर्ग कहता है कि हाँ, वो हमेशा से ही ऐसा ही था, और देखो तो वो कितना कमाल का है, उसने सबसे डेंजरस मिशन लिया है। मैं Krai को तो ये बात बता ही नहीं पाया कि जो मिशन उसने चुना है वो सच में सबसे ज्यादा खतरनाक है। जिसके बाद Krai को घर आके पता चलता है कि आर्क तो यहाँ पे है ही नहीं। टीनो अब उसे बताती है कि जो आर्क है उसे कुछ नोबल्स ने अपने पास बुलाया है और वो थोड़े समय के लिए आएगा ही नहीं। ये सुनकर Krai कहता है कि इसका मतलब यहाँ कोई भी नहीं है। तभी टीनो Krai को देखती है कि उसकी रिंग मिल चुकी है और वो कहने लगती है कि मैं चाहती हूँ कि आपकी ये रिंग मैं रख लूँ। जिसपे Krai कहता है कि हाँ, तुम इसे रख सकती हो, और ये सुनकर वो काफी ज्यादा खुश हो जाती है। तभी Krai उसे कहता है कि क्या तुम अभी फ्री हो, जिसपे वो कहती है कि आपके लिए तो मैं हमेशा फ्री हूँ, मतलब बहुत ज्यादा फ्री हूँ। जिसपे Krai कहता है कि अच्छा ज्यादा मत उड़ो, पहले मुझे एक काम था, मुझे एक क्वेस्ट मिला है। ये बात सुनते ही टीनो वहाँ से जाने लगती है। तभी अपना बंदा एक अजीब सा औजार निकालता है और उसे पकड़ के वहाँ पे बैठा देता है। जिसके बाद वो चीज टीनो को काफी जल्दी से पकड़ लेती है। वो Krai से कहने लगती है कि जिंदगी का सबसे बड़ा झटका आपने मुझे दिया है, मुझे आपने धोखा दिया है, मुझे नहीं पता था कि आप मुझे दिक्कत में डाल दोगे, मैं तो बस आपके साथ जाकर आइसक्रीम खाना चाहती थी और आप मुझे ये इतना खतरनाक सा मिशन दे रहे हो, आखिर ऐसा जॉब लेता ही कौन है। जिस पर Krai कहता है कि हाँ तुमने सही कहा, ऐसी जॉब कोई नहीं लेता। तो टीनो अब उसे कहती है मास्टर मैं तो अभी सिर्फ लेवल फोर पर हूँ, मैं पांच लोगों को अकेले रेस्क्यू नहीं कर पाऊंगी।
मुझे पता है कि आप मुझे ऐसा मिशन इसलिए दे रहे हो जिससे कि मैं ताकतवर बन सकूं, पर इस काम में मैं मारी भी जा सकती हूँ। जिस सुनकर Krai थोड़ा सा डर जाता है और वो कहता है लेकिन ये तो सिर्फ लेवल थ्री की जॉब है। वो उसे कहता है कि तुमने कहा था ना कि तुम अकेले नहीं जाना चाहती, तो ठीक है मैं तुम्हारे साथ किसी को भेज दूंगा। जो सुनकर अब टीनो थोड़ी सी शर्मा जाती है क्योंकि उसे लगता है कि Krai उसके साथ जाने वाला है, लेकिन Krai यहाँ पे उसे जोर का झटका काफी जोर से देता है। Krai उसे कहता है कि जो मिशन है वो व्हाइट वुल्फ डॉन में है, इसलिए तुम्हारे साथ ग्रेग, गिलबर्ट और रूडा जाएंगे। और वहीं हम देखते हैं कि टीनो इस बात से बिल्कुल भी खुश नहीं लग रही थी और वहीं Krai उसे ऊपर से देखकर काफी ज्यादा एंजॉय कर रहा होता है। और यार इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। वेल तुम्हें इस एपिसोड की एक्सप्लेनेशन कैसी लगी comment करके जरूर बताना एंड हाँ वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक कर देना एंड हाँ शेयर करना मत भूलना। वेल तो चलो फिर मिलते हैं तुमसे एक और नई वीडियो एक और नए एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।